नमस्कार दोस्तों, Emitra Gyan यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नया PAN CARD बनवाने के लिए कौन-कौन से डाक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। अगर आप नया PAN CARD बनवाना चाहते हैं और ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी माध्यम से आप PAN CARD को अप्लाई करते हैं तो हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे कि आपके पास कौन-कौन से डाक्यूमेंट्स का होना ज़रूरी है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं एक नंबर डाक्यूमेंट्स की। यहाँ पर बात करें तो आपके पास पहचान पत्र यानी आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पर आपको कुछ डाक्यूमेंट्स की यहाँ पर आवश्यकता होगी। आप पहचान पत्र के लिए आप ration card, voter ID card, driving licence को आप तीनों डाक्यूमेंट्स में से किसी भी आप एक डाक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी लगा सकते हैं। सेकंड नंबर डाक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के तौर पर आपको कुछ डाक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी। एड्रेस प्रूफ के लिए आप Aadhaar card, voter ID card, driving licence, बिजली का बिल, पानी का बिल या फिर टेलीफोन का बिल, इन चार पांच डाक्यूमेंट्स में से किसी भी एक डाक्यूमेंट्स की आप फोटोकॉपी लगा सकते हैं, आपका काम बन जाएगा। इसी के साथ थर्ड नंबर डाक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एज प्रूफ के लिए यानी डेट ऑफ बर्थ बतानी होगी आपको कि आपकी आयु कितनी है। तो आप एज प्रूफ के लिए आधार कार्ड की फोटोकॉपी, 10वीं या 12वीं क्लास की मार्कशीट की फोटोकॉपी या फिर आप जन्म प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी को आप काम ले सकते हैं। जब भी आप PAN CARD के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इन चारों डाक्यूमेंट्स में से किसी भी एक डाक्यूमेंट्स की आप फोटोकॉपी लगा सकते हैं। इसी के साथ अंतिम डाक्यूमेंट्स की बात करें यानी चौथे नंबर डाक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके पास दो कलर पासपोर्ट साइज फोटो होने चाहिए। जब भी आप फॉर्म के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके पास दो कलर पासपोर्ट साइज फोटो होने चाहिए। फोटो आप बिल्कुल साफ सुथरी खिंचवाइए ताकि जब भी आपका PAN CARD बनकर आए तो आपकी फ़ोटो सही ढंग से दिख सके और आपका PAN CARD अच्छी तरह से सही तरीके से बन सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसी तरह से आप एक नया PAN CARD apply कर रहे हैं तो ये डाक्यूमेंट्स आपको पहले तैयार करवा लेने हैं ताकि आप जब भी PAN CARD के लिए अप्लाई करें तो आपको किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Emitra Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि घर बैठे आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।